नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों आज हम बात करेंगे allergic rhinitis के बारे में। दोस्तों allergic rhinitis आपको पता है, नाक से पानी आना, आंखों में जलन, खुजली, लगातार छींक का आना, स्नीजिंग होना, ये सारे लक्षण allergic rhinitis में आते हैं। और दोस्तों ये आजकल बहुत ज़्यादा कॉमन भी हो गया है, बच्चों से लेकर बड़े बुजुर्ग सभी में ये चीज़ें बहुत ज़्यादा कॉमनली देखने को मिलती हैं। तो आज हम बात करेंगे कि allergic rhinitis क्या होता है, इस किन कारणों की वजह से होता है, कैसे लक्षण आपको देखने को मिलेंगे और ऐसी कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन है जिसका आप प्रयोग करके अपनी allergic rhinitis की परेशानी को हमेशा के लिए ठीक कर सकते हैं। तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों चलिए सबसे पहले ये जानते हैं कि आखिर क्या होती है allergic rhinitis, जिसे हे फीवर भी बोलते हैं। दोस्तों allergic rhinitis पहली बात तो कोई भी हार्मफुल बीमारी नहीं है कि उससे शरीर पे आपको बहुत ज़्यादा हार्म, लाइक कोई थ्रेटनिंग कंडीशन आपके शरीर पे आनी है। दोस्तों ये एक बहुत ही कॉमन डिसीज़ है जिसमें आपका शरीर किसी पर्टिकुलर चीज़ों के लिए ज़्यादा सेंसिटिव हो जाता है। ज़्यादा सेंसिटिव मतलब आपके शरीर की हाइपर सेंसिटिविटी बढ़ जाती है और उन सेंसिटिविटी की वजह से आपके शरीर में ऐसे लक्षण डेवलप होने शुरू हो जाते हैं जैसे नाक से पानी आना, छींक आना, आंखों में खुजली, आंखों से पानी आना, गले में आपको बार बार ऐसा लगे कि बलगम जैसा बन रहा है और आप उसको बाहर निकालेंगे वो, और बहुत प्रोलॉन्ग टाइम तक, यानी कि अगर ये आपको बहुत लंबे समय तक अगर रह, हो जाता है या रहता है आपके शरीर में तो आपको लॉस ऑफ स्मेल की भी परेशानी देखने को मिलती है। लॉस ऑफ स्मेल मतलब आपको कुछ, आप सूंघने की क्षमता आप में कम हो जाएगी, आप कुछ भी सूंघेंगे तो आपको उतनी स्ट्रॉन्ग खुशबू नहीं आएगी। दोस्तों ये तभी होता है जब आपके शरीर में किसी पर्टिकुलर चीज़ों के लिए सेंसिटिविटी बढ़ रही हो या कि आप बहुत ज़्यादा आपकी बॉडी उसके लिए रिएक्ट कर रही है। अब क्या क्या ऐसे कारण हो सकते हैं जिनके वजह से आपकी बॉडी पर ये असर देखने को मिल सकता है? जो सबसे कॉमन होता है allergic rhinitis के लिए दोस्तों वो है एक वेदर। अगर आप बहुत ठंडे प्रदेश में रहते हैं, साथ ही साथ आप किसी डस्ट से, फ्यूम यानी कि धुएं से, आप बोल रहे कोल्ड एलर्जी से, कोल्ड एलर्जिक हैं, ठंड के मौसम में आपको ये परेशानी हो सकती है, डस्ट माइट से, पॉलन यानी कि परागकण से, ये एक सबसे मुख्यतः कारण है। इसके अलावा भी जो और देखने को मिलते हैं वो कि बहुत सारे लोगों को सॉफ्ट टॉयज़ जो हैं उनसे दिक्कत होने लग जाती है। आपके घर में जो एनिमल्स हैं उनके हेयर्स से आपको दिक्कत हो सकती है, जिसे पेट हेयर्स बोलते हैं। साथ ही साथ आप ऐसे कोई परफ्यूम यूज़ कर रहे हैं उससे हो सकती है, अगरबत्ती है उससे हो सकती है, कुछ ऐसी चीज़ें आप खा रहे हैं लाइक अपने डाइट में आपको उससे एलर्जी हो सकती है, जैसे बहुत लोगों को अंडे से एलर्जी होती है, मछली से एलर्जी होती है, या कुछ ऐसी डाइट में आपने कुछ ऐसी चीज़ें हैं, बैगन से एलर्जी होती है, तो बहुत लोगों को कुछ डाइट की वजह से भी दिक्कत आती है और कुछ मेडिकेशंस ऐसी होती हैं जिससे शरीर पे इस तरह की दिक्कत देखने को मिलती है। और ना सिर्फ रनी नोज से बहुत सारे लोगों को स्किन पे भी एलर्जिक सिम्टम्स देखने को मिलने लग जाते हैं दोस्तों। तो पहली बात तो अगर आपको ऐसे लक्षण कभी एक बार आ गए तो इसमें घबराने वाली बात नहीं है। आप ये चीज़ों को पहले फाइंड आउट करें कि किस वजह से आपको हो रहा है। लेकिन अगर ये चीज़ अगर आपको लगातार लगातार बनी रहती है तो धीरे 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 बॉडी की सेंसिटिविटी फिर वो आपके लक्षण निकल के आने शुरू हो जाते हैं। बॉडी में दोस्तों कभी भी एक ही बार से कोई भी रिएक्शन नहीं आती अनटिल अनलेस वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो, लाइक कोई मेडिसिनल इंटेक के वजह से आई हो या फिर कुछ आ, खाया हो आपने उस वजह से आई हो। यूजुअली जो होती है, जो ये वेदर वाली है या डस्ट से आपको कभी होगी फिर बंद हो जाएगी, ऐसी होती है। लेकिन आपको उस चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा लाइक प्रिकॉशन लेना चाहिए, क्योंकि ये चीज़ अगर आपके शरीर में बहुत ज़्यादा लंबे समय तक अगर रह गई तो उसके जो साइड इफ़ेक्ट्स आते हैं वो बहुत सारे होते हैं। जैसे आपको नेज़ल पॉलिप होने के चांसेस हैं, आपको साइनस बनने के चांसेस हैं, आपको हमेशा हेडेक बने रहने की टेंडेंसी हो सकती है, साथ ही साथ आपको एलर्जिक ब्रोंकाइटिस और अस्थमा भी होने के चांसेस होते हैं। तो अगर ये चीज़ें बहुत ज़्यादा लंबे समय से आपके शरीर में है तो आपको ये दिक्कत कर सकते हैं, तो इसको समय रहते ही ठीक कर लें, ये ज़्यादा बेहतर है। अब बात करते हैं कि आखिर आपको कैसे पता चलेगा कि आपको किस चीज़ से एलर्जी है। तो बहुत आसान है दोस्तों, आईजीई टेस्ट कराते हैं, आप किसी लेबोरेटरी में जाके टेस्ट करा सकते हैं, तो आपको पता चल जाएगा कि खाने की किन चीज़ों से या फिर आपको डस्ट से, पोल्यूशन से, पॉलन से या फिर आपको इन्वायरमेंट के किसी ऐसी चीज़ों से दिक्कत हो रही है जिससे आप में इन तरह की सेंसिटिविटी डेवलप हो रही है। उसके बाद अब बात करते हैं दोस्तों कि ऐसी क्या होम्योपैथिक मेडिसिन हैं जिनका आप प्रयोग करके अपनी इस एलर्जी की परेशानी को ठीक कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगी एक ऐसी मेडिसिन जिनमें सभी को वो कहना है, क्योंकि वो आपकी हर तरह की एलर्जी को रिकवर करने में मदद करती है, वो है हिस्टामिनम 200। दोस्तों इसकी आपको दो ड्रॉप रोज़ सुबह लेनी है और आपको लगातार लेनी है, कम से कम एक से डेढ़ महीने आप खाएं, ताकि आपके शरीर में जो एलर्जिक रिस्पॉन्सेज आ रहे हैं, जो आपके शरीर में एलर्जिक सिचुएशन बन रही है, उनके लिए आपकी बॉडी नॉर्मल होती जाए और धीरे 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 करके ये सेंसिटिविटी आपके शरीर से निकल जाए। तो किसी भी तरह की, चाहे वो स्किन एलर्जी हो, चाहे वो आपको allergic rhinitis हो या फिर आपको किसी और चीज़ों से एलर्जी हो और उसकी वजह से आपके शरीर में कुछ दिक्कत आ रही है, आप जहाँ पे भी एलर्जिक चीज़ मेंशन है उसमें आप हिस्टामिनम यूज़ कर सकते हैं और ये बहुत ज़्यादा लाभप्रद है। अब इसका प्रयोग बिल्कुल करें।
नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों, वो है allium cepa 30 पोटेंसी में। दोस्तों अगर आपको सुबह बहुत ज़्यादा छींक आती है, नाक से पानी आता है और नाक से जो डिस्चार्ज है वो बहुत ज़्यादा कोरोसिव है। कोरोसिव का मतलब होता है कि जहाँ जहाँ लग रहा है, जैसे आपके नॉस्ट्रिल है या अपर लिप का पार्ट है, इन पे आपको छिलन सी आ गई, मतलब लाल होके छिल गई है स्किन, मतलब जो म्यूकस आपको निकला था वो बहुत ज़्यादा एक्रिड है, बहुत ज़्यादा कोरोसिव है, जिसके वजह से आपके upper part of lip and nostril छिल गए हैं। तो अगर ऐसी सिचुएशन आपको हो रही है तो आप इसको यूज़ करें। साथ ही साथ अगर आपको आंखों से पानी आता है, आंख में आपको गड़न जैसी लग रही है और एक टिंगलिंग सेंसेशन आपको थ्रोट में लगता है, टिंगलिंग इन द सेंस कि जैसे आपको लग रहा है <clears throat> कर करके आप बार बार ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं और आपको लग रहा है अंदर कुछ ऐसे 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 हो रहा है, कुछ सेंसेशन से हो रहा है और उसके वजह से आपका कफ प्रोवोक कर रहा है, तो इस सिचुएशन में आप allium cepa 30 पोटेंसी में प्रयोग करेंगे। आपको 30 C H easily medical stores पे मिल जाएगी। सील पैक दवा ही खरीद के लाएं दोस्तों, हमें बार बार हमेशा ये बोलती हूँ, किसी भी ब्रांड के लें लेकिन हमेशा सील पैक दवा को खरीदें। लेना कैसे है आपको, 2 बूंद ज़बान पे आपको ऐसे टंग पे डाल लेना है, सुबह दोपहर शाम दिन में 3 बार लेना है। कम से कम 1 से 1.5 महीने का प्रयोग करें और ये आपको बहुत रियायत देगी आपके allergic rhinitis के केस में। 10 साल से छोटे बच्चों को दे रहे हैं तो 1 बूंद दें, 10 साल से बड़े लोग हैं वो 2 ड्रॉप का प्रयोग करें। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करेंगे दोस्तों हम arsenic album 30 पोटेंसी में। दोस्तों अगर आपको जो डिस्चार्ज है उसके बाद आपको नाक में बहुत ज़्यादा जलन सी लग रही है, नाक जो छींक है आपको लगातार आ रही है, पानी जैसा नाक से निकल रहा है और जब आप पोंछते हैं तो आपको नॉस्ट्रल में जलन जलन सी लगे, साथ ही साथ दोस्तों आपको एक जो टिंगलिंग सेंसेशन है उसके साथ खांसी आए और आपको सीने में सीटी जैसा सुनाई दे, वीजिंग साउंड अगर आपको आ रहा है, उसमें आपको arsenic album लेनी है 30 पोटेंसी में। साथ ही साथ जब भी आपको ये एलर्जी वाले सिम्टम्स आ रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा उलझन में आ जाते हैं, आपको बहुत एंजाइटी होती है, बहुत रेस्टलेस फील करते हैं आप, तो उस परिस्थिति में arsenic album बहुत ही अच्छा काम करती है। अगर आपको रात में सिम्टम्स ज़्यादा परेशान कर रहे हैं कि नाक बंद हो रही है, आपको ब्लॉक सी फील हो रही है और आपको साथ में उलझन बहुत ज़्यादा हो रही है इस एलर्जी की वजह से, तो आप आर्सेनिक 30 पोटेंसी में प्रयोग करें। 2 बूंद ज़बान पे दिन में 3 बार, आपको ये बहुत ही अच्छे रिजल्ट देगी। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों natrum mur 30 पोटेंसी में। दोस्तों natrum mur अगर आपको जो एलर्जिक सिम्टम्स हैं उनमें एक आपको एक ड्राइनेस सी, जैसे आपको जब रनी नोज हो रही है तो थोड़ी देर बाद से आपको सूख जाए और सूखने के बाद आपको ड्राइनेस सी होने लग जाए। अगर ये चीज़ बार बार अल्टरनेट हो रहा है कि रनी नोज हो रही है, फिर अल्टरनेटिवली आपको ड्राई हो जा रही है नोज और नाक बंद सी फील हो रही है, उस सिचुएशन में आप natrum mur 30 पोटेंसी में प्रयोग करेंगे। 2 बूंद ज़बान पे लेनी है दिन में 3 बार, आपको ये बहुत ही ज़्यादा लाभप्रद होने वाली है। नेक्स्ट फोर्थ मेडिसिन की बात करेंगे दोस्तों, वो है साबाडिला 30 पोटेंसी में। दोस्तों अगर आपको जो ये नाक से पानी, क्योंकि ये एक ऐसे लक्षण है जो सभी में ऑलमोस्ट मिल सकते हैं, लेकिन आप डिफ्रेंशिएट करें कि कौन सी सटीक मेडिसिन आपको सूट कर रही है कौन सी नहीं। तो इस केस में आपको लेना है कि नाक से पानी आ रहा है, जुकाम हो रहा है, पानी का बहुत ज़्यादा डिस्चार्ज हो रहा है, उसके साथ साथ आपको थ्रोट इरिटेशन भी फील हो रही है। थ्रोट इरिटेशन क्या है, ऐसा आपको लग रहा है आप कुछ निकल रहे हैं तो आपको लंप सा लग रहा है, आपको गले में ऐसा लग रहा है कुछ लंप है, कुछ अंदर ऐसा गोल सा बन रहा है जो आपको निगलने में आपको डिस्टर्बेंस कॉज कर रहा है। अगर ऐसे लक्षण आपको मिल रहे हैं और आपको जो बलगम है बार बार आपको गले में गिरता हुआ सा लग रहा है और जब आप उसको खकार के बाहर निकालने की कोशिश कर रहे हैं, हैक आउट करने की कोशिश कर रहे हैं तो सही से निकल नहीं रहा है और आपको अंदर लम्प्स फील हो रहा है, तो आप साबाडिला का प्रयोग करें। साथ ही साथ आपको अगर उसके साथ सर में दर्द की परेशानी रह रही है, आप उसमें भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। वो हेडेक दोस्तों स्पेसिफिकली तब होता है कि जब आप किसी चीज़ में कंसंट्रेट करने की कोशिश करें, जैसे आप सपोज पढ़ने बैठे हैं उस समय आपको सर में दर्द शुरू हो जाए, या फिर आप लैपटॉप पे काम कर रहे हैं, आप किसी चीज़ पे फोकस करने की कोशिश कर रहे हैं, उस समय आपको सर में दर्द शुरू हो जाए, तो कहीं भी आप अगर कंसंट्रेट करने की कोशिश कर रहे हैं और आपको इन allergic rhinitis के केस के साथ आपको सर में दर्द शुरू हो जाता है, तो उसमें आप साबाडिला 30 पोटेंसी मिलेंगे। दो बूंद डायरेक्टली ज़बान पे आपको दिन में तीन बार लेना है, कम से कम एक से डेढ़ महीने इसका प्रयोग करें, आपको ये बहुत ही अच्छे रिस्पॉन्ड देगी। एक है दोस्तों, अगर आप हम ऐसी मेडिसिन मैं बता रही हूँ जो चाहें तो सभी लोग ले सकते हैं और ये आपके शरीर की इम्यून सिस्टम को थोड़ा अच्छा करने, साथ ही साथ जो एलर्जिक रिएक्शन वाली सिचुएशन है उसको बेटर करने में मदद करेगी, वो है दोस्तों पोथोज मदर टिंचर। पोथोज दोस्तों आपके allergic rhinitis पे बहुत अच्छा काम करता है, साथ ही साथ आपके शरीर में जो एलर्जिक रिस्पॉन्सेज है, जो आप किसी भी पर्टिकुलर एलर्जी के लिए बहुत अगर क्विक रिस्पॉन्ड करते हैं तो उस पर आप ये दवा आपको बहुत अच्छा मदद करेगी। वो आपके शरीर को स्टेबल करने में, आपकी हाइपर एक्टिविटी को कम करने में, हाइपर सेंसिटिविटी को कम करने में मदद करेगी। इसको आपको कैसे लेना है, दस बूंद आपको एक चौथाई कप गुनगुने पानी में दिन में तीन बार लेना है और ये आपको बहुत ज़्यादा मदद करेगी। दस साल से छोटे बच्चे हैं तो छः से सात ड्रॉप दें, दस साल से ऊपर वाले दस बूंद ही लेंगे। तो दिन में तीन बार, और इसका आराम से थोड़ा लंबा प्रयोग करें, एक से डेढ़ महीने दो महीने तक लें। आपके शरीर में धीरे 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 करके आपके इम्यून सिस्टम को वो अच्छा करेगी, जो आपकी हाइपर सेंसिटिविटी है उसको नॉर्मलाइज करके आपको इस सिचुएशन से हमेशा के लिए ठीक कर देगी दोस्तों। तो ये कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन हैं जो आपको बहुत ज़्यादा लाभ पहुँचा लाभ पहुँचाने वाली हैं दोस्तों allergic rhinitis के केस में। कुछ चीज़ों का ध्यान रखें अगर आपको एलर्जी है तो स्पेशली उस इन्वायरमेंट को अवॉइड करें जिसमें आपको प्रॉब्लम ट्रिगर करती है। जैसे आप आप मान लें जैसे बैंगलोर का वेदर बहुत ज़्यादा फ्लैक्चुएटिंग है, तो यहाँ पे वो लोग सबसे ज़्यादा परेशान होते हैं जो ड्राई एरिया से आते हैं, जैसे जो सूखे प्रदेश से आते हैं, जैसे राजस्थान, बिहार, लाइक वेस्ट बंगाल, साउथ के जो केस, तमिलनाडु है, केरल है, चेन्नई है, जो जहाँ पे प्रदेश बहुत ज़्यादा गर्म प्रदेश हैं, वहाँ के लोग यहाँ पे ज़्यादा आके परेशान होते हैं। तो वो इन वेदर को आपकी बॉडी अडॉप्ट नहीं कर पाती और आपको परेशानी बढ़ जाती है। साथ ही अगर आप ऐसे पॉल्यूटेड एरिया में रह रहे हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा डस्ट पार्टिकल्स हैं, धुआं है, तो उन चीज़ों को अवॉइड करें। तीसरी चीज़, अगर आपको पेट एलर्जी है तो अपने घर में पेट्स ना रखें, जिससे आपको ये परेशानी काफ़ी हद तक बढ़ सकती है। चौथी चीज़ दोस्तों, अगर आप बहुत ज़्यादा ग्रीन वाले एरिया में रह रहे हैं और उसमें आपको घर पे सनरेजेस प्रॉपरली नहीं आ रही, वो भी चीज़ आपके लिए परेशानी का कारण बन सकती है, क्योंकि पॉलन से एलर्जिक लोग बहुत बार ऐसा होता है कि इस तरह के लक्षण दिखने को मिलते हैं। तो इन कुछ चीज़ों का ध्यान रखें दोस्तों, दवाओं का सेवन करें। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलें, शेयर करें दोस्तों, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली मेम्बर्स, रिलेटिव्स के साथ। और अभी तक अगर आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe.